इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उप्रब्द है इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षाबलों की गोपनियता भंग होती है डिफन्स डिटेक्टिव सेना का सम्मान करता है और उनहीं जानकारीओं के आधार पर काम करता है जो सार्वजनी कृप से मौझूद है बंगलादेश में खत्रे की घंटी बच रही है बंगलादेश को अब डर लग रहा है बंगलादेश को अब अपनी सिक्योरिटी पर खत्रा मंदराता हुआ नजर आ रहा है अब वो इस क्राइसिस का फॉरन निप्टारा चाहता है लेकिन भरत तो पिछले 10-12 सालों से लगा अबतार ये बात कह रहा है लेकिन तब उसके चिंता को उसका पूर्वाग्रा बताया गया था तब उसे अमानविय साबित करने की कोशिश की गई थी तो अब क्या हुआ नमस्कार दोस्तों डिफन्स डिटेक्टिव के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है मै हुआ लोग दोस्तों मैं जिस खत्रे की घंटी की बात कर रहा हूँ वो है बंगलादेश के रोहिंग्या मुसल्मानों के कैंप्स भारत ने आज नहीं साल 2016-17 में ही अपने यहां के रोहिंग्या कैंप्स को लेकर सख्ट एक्शन लेने शुरू कर दिये थे तब बंगलादे है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आज मैनमयार से भागे रोहिंग्या मुसल्मानों को अपने देश में शरण देने वाला बंगलादेश क्यों पच्चता रहा है क्यों अब वो जल से जल अपनी जमीन से रोहिंग्या मुसल्मानों को वापस भगा बेजना चाहता है और बंगलादेश ही क्यों मलेशिया और इंडोनेशिया जैसे मुस्लिम कंट्रीज भी रोहिंगिया मुसल्मानों से पीछा क्यों चुड़ाना चाहती है OIC यानी Organization of Islamic Corporation से जुड़े देशों से भी मिन्नत कर रहा है कि वो जल से जल रोहिंगियाओं को उनके देश भीजने में मदद करें धाका ट्रिब्यून की एक खबर 30 मई किये है बंगलादेश के Foreign Minister हसन महमूद नियॉयॉर्क में थे यहां उन्होंने OIC की बैठक में OIC से मिन्नमयार से भाग कर बंगलादेश में बसे 1.3 मिलियन रोहिंगिया लोगों की स्थाई वापसी सुनिश्चित करने के लिए मदद मांगी है यह वही बंगलादेश है जो 2017 में बाहें पहला पहला कर मिन्नमयार से भाग कर आ रहे है रोहिंगियाओं के स्वागत के लिए खड़ा था तो 2017 से अब तक बंगलादेश में ऐसा क्या बदल गया कि रोहिंगिया मुसल्मानों को लेकर उसके सुरु बदलने लगी जबकि वो खुद मुसलिम कंट्री है ना केवल रोहिंगिया कैम्प्स में उसे आतंक के अड़े नजर आने लगे बलकि अब वो जल से जल इन रोहिंगियाओं से छुट्टी पाने के लिए उतावला हो रहा है इसकी वज़ा वही है जो भारत शुरु से कहता आ रहा है रोहिंगियाओं का बड़े पैमाने पर पलायन और दूसरे देश में बसाहट उस देश के लोगों के लिए सबसे बड़ा खत्रा है बंगला देश के कॉक्स बाजार में दुनिया का सबसे बड़ा रिफ्यूजी शल्टर है इसका नाम है कुट्टू पलाउंग रिफ्यूजी कैम्प इस कैम्प में तकरीबन 9,30,000 रोहिंगिया रिफ्यूजी रहते हैं असल में यह अब केवल कहने का कैम्प है यह एक शहर में तबदील हो चुका है अल जजीरा ने 25 अगस्त 2023 को इस कैम्प को लेकर एक डिटेल स्टोरी पब्लिश की थी इस स्टोरी में बताया गया था कि कॉक्स बाजार में टोटल 33 कैम्प हैं जिन में जुलाई 2023 तक 9,31,960 रोहिंगिया रिफ्यूजी रह रहे थे जहाई ने बसाये गया है वो केवल 24 स्क्वाइर किलोमिटर का इलाका है इसके साथ साथ 30,456 रोहिंगिया मुसल्मान बासान चार नाम के एक आईलेंड पर बने कैम्प में भी रह रहे हैं WHO से लेकर दुनिया भर के human rights organizations और मुसल्म कम्यूनिटी के साथ साथ कई देश इन refugee camps के लिए बंगलादेश को बड़ी मदद भेच रहे हैं हलाके इसके बावजूद camps में रहने वाले refugee नर्क जैसी जिन्दगी जी रहे हैं 2018 में बंगलादेश ने अंतर राष्टे संस्थाओं से रोहिंगियाओं के मैनमयार में पुनरवास को लेकर जोर दिया था तब ये भी कहा जा रहा था कि बंगलादेश इन रोहिंगियाओं को डिपोर्ट भी कर देगा लेकिन बाद में बंगलादेश ने इस से इंकार कर दिया था कहा गया था कि किसी भी रोहिंग्या को जबरन मयानमार नहीं भेजा चाएगा लेकिन अब बंगलादेश खुद परिशान हो चुका है रोहिंग्या मुसल्मानों के कैंप्स उसके अपने देश के लिए जो कि खुद एक मुसलिम कंट्री है इसलामिक कंट्री है उसके लिए सिक्योरिटी थ्रेट बन चुके है अब सोचिए कि जो नौन मुसलिम देश है जैसा कि भारत है वहा क्या इसी वजह से 31 माई को बंगलादेश के ग्रिह मंत्री कौक्स बाजार के दो दिनों के दोरे पर थे उनके साथ बंगलादेश के पुलिस आईजी, एडिशनल आईजी, बंगलादेश के आरंट पुलिस बटालियन के चीफ समेत कई बड़े अधिकारी भी मौझूद थे बंगलादेश के होम मिनिस्टर ने ना केवल कैंप्स का दोरा किया, बलकि दोनों दिन कैंप्स से जुड़े अलग-अलग इशूज को लेकर मीटिंग्स भी की और अपने इस दोरे में बंगलादेश के होम मिनिस्टर असद्दु जमान खान कमाल ने जो बयान दिया, उसने पूरे बंगलादेश के लिए खत्रे की घंटी बचा दी है अगर रोहिंग्याओं को जल्द ही वापस नहीं भेजा गया तो यहां बढ़ता संतोश रोहिंग्या शिविरु को अंतर राष्ट्र आतंकवादियों के संभावित केंदर में बदल सकता है हमें इससे जुड़े कुछ सबूत मिल रहे हैं और तब ही बंगलादेश इन रोहिंग्याओं को जल से जल अपने देश से बाहर निकालने के लिए बेचायन हो रहा है और इसके लिए वो बहाना भी सुनने को तैयार नहीं है कि मियान मियार में अभी सिविल वार के वज़ज़ से हालात खराब हो चुके हैं OIC की बैठक में इस बारे में बंगलादेश ने दो टूक जवाब भी दे दिया तो क्या रोहिंग्या कैम्स के आतंकियों के कैम बनने के खबर कोई नई खबर है एक्स्क्लूजिव है जी नहीं रोहिंग्या मुसल्मानों के आतंकी कनेक्शन की बात तो 2016-17 में सामने आ चुकी थी लेकिन तब भंगलादेश ने इसे लेकर अपनी आँखे बंद गर ली थी उसे लगता था कि चलो इस बात को छड़ना नहीं अलजजिरा की रिपोर्ट 2017 की है भारा सरकार ने देश में रोहिंग्या कैम्प्स और रोहिंग्या अबादी की जाच परताल तेज कर दी थी तब सरकार ने दावा किया था कि रोहिंग्या मुसल्मानों के आतंकीों के साथ कनेक्शन है भारत सरकार ने तब सुप्रीम कोट में इससे जुड़े सबूत भी पेश किये थे यह निकी एशिया की खबर है 3 अक्टूबर 2017 को पबलिश यह खबर बता रही है कि रोहिंग्या क्राइसिस में आतंकवाद और सोशल अन्रेस्ट के खतरे को बढ़ा दिया है DW की इस खबर में बताया गया है कि रोहिंग्या रिफ्यूजियों को पाकिस्तानी इंटेलिजन्स रेडिकलाइज कर रही है इस रिपोर्ट में बताया गया कि पाकिस्तान के खुफ़े अजनसी आईएसाई कौक्स बाजार के रोहिंग्या कैम्प्स के 40 रोहिंग्याओं को आतंकी ट्रेनिंग दे रही है भारत की अजनसीज ने इसे लेकर सेना और B.S.F. को अलर्ट भी बहेजा था इसमें बताया गया था कि आईएसाई इस काम को बंगला देश के आतंकी संगठन जमातल मुझाहिदीन के जरिये करवा रही है और इसके लिए पैसा मलेशिया और साओधी अरब के रास्ते बहेजा जा रहा है कहने को तो ये कहा जा सकता है कि साल 2020 में छपी ये खबर भारत के आरोपों के आधार पर तयार की गई थी लेकिन इसी खबर में ब्रुसल्स बेज तिंग टैंक साओध इशिया डेमोक्रेटिक फोर्म के डिरेक्टर डॉक्टर सीजफ्राइड ओ वुल्फ का बयान भी है और दूसरे सामान सप्लाई करता रहता है कश्मीर पर दुनिया भर का ध्यान है इसलिए क्रॉस बॉर्डर ट्रेरिजम उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो गया है लेकिन अब वो रोहिंगियाओं को ट्रेनिंग दे रहा है लेकिन आप जानकर रहरान है जाएंगे कि तब भी बंगलादेश ने इस खत्रे से इंकार कर दिया तक आथा कि भारत के खिलाफ वो रोहिंगियाओं कैम्प में कोई अक्टिविटीज नहीं होने देंगे लेकिन क्या सच में यह हो पाया नहीं हुआ और तभी आज बंगलादेश को इन्हीं कैम्प से डर लगने लगा है अपने ही रोहिंग्या मुसल्मानों से मतलब अपने ही कहने का मतलब है कि वो भी मुसल्मान है वो भी मुसल्मान है उनसे डर लगने लगा है खत्रा लगने लगा है असल में बंगलादेश के रोहिंग्या कैम्प्स में लौ एंड ओर्डर के सिचुएशन हमेशा से खराब रही 26 अक्टूबर 2021 को D.W. में 26 खबर को देखिए ये खबर रोहिंग्या कैम्प्स में बढ़ते गैंग वार के खत्रे की चेतावनी दे रही थी इसी खबर में बताया गया है कि 2018 में बंगलादेश के पी-म शेक हसीना ने पहली बार कहा था कि रोहिंग्या बंगलादेश समेत पूरे रीजन के लिए बड़ा खत्रा बनते जा रहे हैं अब इस खबर को देखिए पिछले साल 16 फरवरी ये खबर बता रही है कि बंगलादेश गर्वर्मन ने रोहिंग्या कैम्प्स में सिक्योरिटी बढ़ा दी है उसकी वज़ा भी बताता हूँ देखिए लिखा है कि बंगलादेश की डिफेंस मिनिस्ट्री की रिपोर्ट के मताबिक इन कैम्प्स में दस आतंकी और डकैतों के ग्रुप अक्टिव हैं जो हर तरह की क्रिमिनल अक्टिविटीज में शामिल हैं यूमन ट्राफिकिंग, चाइल्ड ट्राफिकिंग, मॉडर, रेप जैसे क्राइम तो इन कैम्प्स में आम बात हो चुकी है लेकिन इन आतंकी संगठनों की घुसपैट ने इन कैम्प्स को वाकई आतंकवादियों के गढ़ में बदल दिया है ये खत्रा बंगलादेश के साथ साथ भारत के लिए भी बहुत बड़ा है बंगलादेश और मेरमयार अभी भी भारत में घुसपैट वहां से लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं पहले बंगलादेशी बड़ी तादाद में भारत में बस चुके हैं और अब रोहिंग्या मुसल्मान भी अवैद रुप से भारत में घुस चुके हैं ये देश की सुरक्षा के लिए बड़ा खत्रा साबित हो सकते हैं इतना ही नहीं, ये सामाजिक ताने बाने को भी बुरी तरह प्रभावित करते हैं अब समझने वाली बात है, भारत में भी बहुत से लोग और संगठन रोहिंग्या मुसल्मानों के खिलाफ सरकार के अक्शन का विरोध करते हैं लेकिन वो ये बात भूल जाते हैं कि मानवाध धिकारों की वज़ज़ से, देश की सुरक्षा के साथ कोई समझोता नहीं किया जासकता रोहिंग्याओं के साथ मैनमार में बरबरता अगर हो रही है, जादती अगर हो रही है चलिए मान लेते हैं इसमों कोई दोराय नहीं है लेकिन इसका ये मतलब नहीं है तो उन सब को अपने देश में बसा लिया जाए ये एक टाइम बॉम का बटन दबाने जैसा होगा अब बंगलादेश को ही देख लीचे मुसलिम कंट्री है ना उसने मुसल्मानों के नाम पर रोहिंग्या मुसल्मानों को इतने बड़े पैमाने पर सिर्फ इसलिए ही जगा दी क्योंकि वो मुसल्मान थे सवाल उठता है कि क्या मैनमयार से अगर बौध या क्रिश्चन्स की इतनी बड़ी आबादी पलायन करती तो बंगलादेश उनके लिए दर्वाजे खोलता है नहीं खोलता किसी भी कीमत पर नहीं खोलता अब यह देखिए कि बंगलादेश में मुसलिम कंट्री है बावजूद इसके रोहिंग्या मुसल्मान उसके लिए मुसीबत बन गए है इंडोनेशिया और मलेशिया भी मुसलिम देश है लेकिन वहां भी रोहिंग्या मुसल्मानों के खिलाब मुसल्मानी महा के प्रदश्चन कर रहे हैं वजा क्या है? वजा यह है कि किसी देश से भागे लोगों को इस तरह अपने देश में बसाना कहीं से भी सही नहीं है इसलिए भारत को अपनी सुरक्षा बढ़ानी होगी और अवायद घुसपैटियों के खिलाफ एक्शन भी तेज करना होगा इसलिए जरूरी है नर्सी जरूरी है तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लागा हमें कमेंट करके जरूर बताईए और जिन दोस्तों ने अभी तक ड आते रहेंगे facts and figures के साथ जल्दे विलता हूं एक और नए वीडियो के साथ नमस्कार जाहिए कोई दोस्तों वीडियो कोई वीडियो कोई बिचारा था कोई गुनाव कोई सदा कोई कुछ है लेकर मुझे हैरत होती उस बंदे पर यार चले कोई थोड़ा से कमजोर और लड़का ताइप हो तो फिर भी समझ में आता है कि यार वो लड़का था डर गया था या कुछ अच्छा वा तो यह अच्छा खासा तगड़ा बंदा था यार और वीडियो में भी आमने उसके पगएदा वीडियो भी देखिए जा वो उसको जो सीधी फायर करने लगता है एन दफ़ा उसमें बुल्ट मारा है तो फिर वुसा साथ ही करा है मैं हिरान हूं कि अगर यार तो इतने तगड़े बंदे उसको पकड़ कर एक दूँ तो उसको लगा तो जब बुल्ट बंदा बाद लेता है ना जिसके पास असला होता है तो यकीन जाने उसी आदिए असलम भई क्या बात कर रहा है मतलब जो मरने वाला मकतूल है उस पर इल्जाम लगाए जो उसको कमस कब कुछ तो करता है एक बंदा जब बुल्ट मारता है तो यकीन जाने मतलब जिसमें मारा है तो कोई गुना बुसूर नहीं है जो मरने वाला खुत सायविए उसको कुए उसको कु़तने वाला है उसको हम कौनसी शाओश दे ले है कमीने उसको गतल कर दिया 17 चोटी सी बात पर हूं कि तुमने मुद्धियुक्त से शुरू किया कि उसने किया खुशना है तुम्हे बात पर हो रही है ए तुम हमें उसका अफसोत करना चाहिए तुम गुनागारी शुरू का उसको थोड़ा सा तो रिटैलियेट करना चाहिए ता जवाब देना तुम फ़ाब करें तो जल्दी मार देता हुए तो यार वह साथ खड़ा तो सान अपने पाकिस्तानियों को बुलेट फ्रूफ जैकेट पैंक फितना चाहिए कि हमें पता कि पाकिस्तान देशल्कार तुम्हार का है इधर तन्जीमें हैं इधर लोग जो है वह जूटे मकार बदक आप मुझे भी यह लागे रहा है कि मैं भी आप मतलब के अधर से ना बुलिट प्रूफ ना बता हो जागे जागे ते कि उस बंदे से यह आप नहीं फिरू कर दिया है उस पिस्टल जोड़े अगर वार बार बार यह वही बात रटा लगा रहे हो अगर पिस्टल होता चले सम वो मरने वाल किदर ले जा रहे हो मैं होगे तो पर यह प्रड़े तो उसको डड़ेट करना चाहिए हूं डोडा सा उसको आगे से कुछ तो करना चाहिए हमन प्रिकका कम फकॉँं कम उसका ज्यार तो कही था, वो कौई सा बच्चा था, उसने तो भलत कर दिया हने जान बु वार्षें भी हो लिए हैं लेकिन इनको कोई ज्यादे गर्मी चाड़ गए या आले इस बते की अकल पर मुझे एरानी आती है कि एक बाद जो है जहां से मैंने शुरू किये वो कहता है कि आप उस पर इल्जाम सारा डाना है मेरा मितलब मेरा ख्याल में जूरत से जादा हो रहा है जो तुम परस्मेली रिट कर रहे हैं बात अब यह कर रहा हूं को तुम मरने वाला है उसी पर आप इल्जाम लगाए तो यह इल्जाम है उसने कुछ नहीं दिया या तो कम असकम वो कौन सा बच्चा था कि लॉली यह पर चुन्दा समय नहीं है अब भॉन इन 009 टूर के सा संजायो उसने कॉए तो कोसे हला है तो इससाया शकुलिया करना चाहिए था वह मरा मुद्ट तुम्हारा कि रहें कि मोरे पट चृण बूश कर मारा था क्या सा अध्यागा मेरा जात DR-9 आचा का सा जात है तुम क कि दो ψ了 फिर बो यह निया है, मतलों पास होन दो तुमारी आना का पर्पस ही कि और उसके पास खडा था कि रिएलेड के बॉत कि रूद को चाहिए था हुसम मुझे पमानता हु मानता हुं मानता हुझ समर उससे रिएलेड मे forgD मरना चाहते था तुम्हारी एक बात में कि मुझे समय नहीं है क्यों तुम वैसे मुझे ना थोड़े से हिले हो लगते हो गर्मी यार जो रिवर्ट देकर में सम्झाना मैं हिला हूँ कि यह हिलावा है कि एक पंदा उसके सामने बिदू तनी हुई है कभी में तनी हुई तनी हुई थी भाई आपने वीडियो देखी नहीं भी तेखी नहीं भी तेखी तेखी जो भी ता इसने बात शुरू किया उसने इटैलियेट नहीं किया परपल ही किया इसके बात करें कि वो खुद मरा है कौन मरने वाला है उ तो हिले ही नहीं है तो क्या साबद ही क्या करना चाहते है मुझे सम का अधियार की समझे रहा है। कुछ एस्तो दफा यह बात कर जोडकरे कि हम क्लावेसंु शबया के बात करें के समझा रहा है। समझाने वाली बात क्या है । का इतरो मित यहे करें, वार यहान पर में आता है। मेरे आधकर में न JEN उसकता है, झाल में यहित्स है। तो कुछ ऐसे बनने भी होते हैं उस वक्त उस पर जबड जाती है मैं उसके ये गलती थी मरने वाले की उसने जबड़ा नहीं को मैं गलती कह रहा है तुम कह तो जब पॉइंट उट जब तो पूरी वीडियो से सत्या नास कर रहे हैं तो यार उसके पास घड़ा था उसने बदूग निकाली उसने जो जान बचाने के लिए करते हैं बांते भूते हैं क्या वो फिर बढ़ते नहीं है यह को आगे से एसे वागयात भी देखे कुछ ऐसी वीडियो जिसमें एक बंदे के पास इत्यार होता है दूसरा जाको इत्यार वाला बंदा उसके अबला करने लगता है तो वो आगे से उसका इत्यार चाहिए पास ही खड़ा था उसने पूसर तो की या भई बाच गया वो कौन चाहिए एक अधा बंदा ना दो गाड़िया थी बढ़ी दिए या नहीं अग्या जिनत से आज है आज है तो पूसको रुटेलिट करना चाहिए था उसको रुटेलिट नहीं किया वो उसकी गल्ती गया है वो खुद बारना के नहीं चalते हो तो सब्ठाए कशो रिखाना करते हुए पर नहीं नहीं के रहता है। यह इसकी गल्ती थी, यह जाते हैं, वो बेव को उटता हुआ उससे बड़े बेव कुफाव हो, यह तो बात हो गई ना कि सारी रात रोता है, वह को परपस के सार मारा है, यह बता दो, उसने रेटायेट नहीं कि तुमें फियासे उसका मकसद क्या बात है, मकसद यह था, कि उ बस यह बात आप आप वैसे इस को समझ करना चाहिए अब आपको सुमझें यारर याप देखा काहिए अस बंदेट इस बंदे असलम बसा लेट करना चाहिये था। जो मारा रहा है उसार रिटालिएट नहीं तो अजतो पर दो हो तो अगले को फिर बात भी करना चाहिए तो उसे कुछ भी नहीं करना चाहिए था जैसे भुर्स वो गया मतलब उसने इटालियेट नहीं किया या उसकी गल्ती है यार आप बेवकूर किया तुमारी बात करने का मेरा कोई बात करने का मैंने मेरी गल्ती है जो मैंने आप से बेवपूर हो वाला स्वाल कर लिया मैं है। मैं रहरत हूँ जदा हूँ more me मेले वキजिम की उसने किया। या किस ने कहा लीडियो उसके। मुझे ये बता भूँ मुझे ये बता दोूरी वीडियो कнесे दो चला लो मैंने बोला गज्ती उसने किया। ठआ जोड़ेはं अच्छे इस बाट मेंड़ी डालो लेकर जे जरूरा है कि पाकसान कंदर कोई भी जान महफूस नहीं है और कोई भी पाकसान कंदर एक इनसान इस तरह मारा जाता जिस तरह में गडी के पॉफता मर गया अप्र पाकस्तान जिन्दाबाल और फिर यह सरफ यह नहीं कि इसन के साथ हुआ आरे शेही दर्शेशी के साथ हुआ जो सच बोलता जो सच सामवे लागता है बात अंडिया पाकसाथ को मायशपा करना जिन्दाट नहीं बिचारा गया था यह उस पर कोई विलाऊग कार रहा था उसना रोका था तो उसको भी रुकना यह जो पिल्दी मैं मलता हूं अगर फिर रूपना चाहिए तो थो रोकना चाहिए तब पर नहीं तुम नहीं उसने जो भी कहा उसने कोई वीडियो देखी है मुझे तो लगता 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 है उसको वीडियो बना रहा तो उस दुरानी उसे की गुस्सा आया है ना उसने जाके रोका है उसने सी वियू Plus आफसे हैं। छो पाकिस्तान के खिलाप बोलते हैं। हलांके होतां नहीं। अकर ब्राइ। बढ़ा करते हैं । आपने लारब से भी पर कहां। इसहें बढ़ा चाहिए क्या सब्सγ्यान कारते हैं। असानी करते हैं और इतने भी यूपर वज़ाता है। लेकिन उनको कौन से मारा जा रहा देखें, कितने मारे गए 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 अनको मारा जाना चाहिए उनको में मारा जाना चाहिए, उनको में मारा जाना चाहिए क्योंकि कल जो बारिष हुई है उससे आपको फुछ नहीं बना है आपको सिर्फ बरत के सार नाना चाहिए आपके बुजारा ही होगा आप जिदी तोर पे थोड़ा सा ना हिल गए हो मांँता हूं मांगता हूं यह मेरे वीविवस दमें की असलम भाई इधर से शुरू कि अब एस्से बोले में की घुटी किया कि वह थो किरना चाहिए क्योंकि एक इससे क्या साबत होता है किस ने का गल्टी है किस ने कहा गल्ती है उसका मतलब देगा किस बेखुम ने कहा गल्ती तो तुम आप इसके रहा है इसी वज़ा से बाई साब मैं इसको मश्रा दे रहा हूं कि यह बर्फ के साथ है नहीं तो मैं भी वीडियो से कैन में यही बता रहा हूं कि वैसाब इसको नाने की जरूरत है वो भी बर्फ के साथ में आप मुझे सब्सक्रा कर चुके हैं कि आप उसको गलत कह रहे हैं मैंने उसको गलत नी बोला मारने वाले ने तो बहुत ज़्यादा गलती है यह इसका दूसा मतलब यही बनता मरने वाले के गलती है यह इसका नहीं के गलती नहीं कि वो तो बचाना मर गया